माइंड मैनेजमेंट, लाइफ ट्रांस्फरमेशन, पावर अफ थॉट्स, आधिप्रेणा दायक एवं आध्यात्मिक वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करें वी के कभी, एक्ट फ्री यूट्यूब चैनल तो ये है हमारी सवेरे की छोटी सी प्राक्टिस इस से क्या होता है कि सवेरे के 5 से 10 मिनट जो हमारा सबकॉंश्यस माइंड पूरी तरीके से खुला था, उसने हमारी पूरी कमांड को स्वीकार कर लिया जैसी पूरी कमांड को स्वीकार किया, अब वो अपना काम शुरू कर देगा और पूरे दिन हम देखेंगे कि magical changes हो रहे हैं आप इसमें ऐसा भी कर सकते हैं, अमृत्वेला मैं आपको बता रहा हूँ इसमें 2 से 3 ऐसी चीज़े आप जोड लीचेगा, अमृत्वेले के end में भी आप कर सकते हैं अमृत्वेले के बीच में भी और शुरू में भी जब आपको ठीक लगया आप कर लेना तीन ऐसी चीज़े, दो ऐसी चीज़े आप add कर सकते हैं इसमें कि जिने आप अपने जीवन में होते हुए देखना चाहते हैं लेकिन वो बहुत समय से हो नहीं रही कोई विगन वारा है, कोई समस्या है, कुछ भी है, वो हो नहीं रही बार-बार होती होती रह जाती है और उसके कारण आपके बुद्धि वाठ की रहती है और कई बार आप ग्यान योग पर भी ध्यान नहीं दे पाता है तो हम ऐसे में क्या करेंगे, वो कोई भी चीज हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक, अधैसे में हम क्या करेंगे, कि हम उन जो हमारी शुद इच्छाएं हैं, शुब इच्छाएं हैं, उने हम क्या करेंगे, इस प्रकार विश्वलाइज करेंगे, जैसे मानवो हो गई है, ज आप चाहते क्या हो कि कांधे में दर्द ना रही यानि ये ठीक हो जाए तो हमें करना क्या है वो मैं बता रहा हूँ आप सवेरे अमृत्वेले के दौरान किसी भी समय जब आपको बहुत अच्छान भग हो रहा हो आप एक चित्र बनाएंगे कि आपका ये जो कांधा है एक द परफेक्ट हो गया है आपके फ्रेंट आपके भेन भाई कोई भी आपके रेलिटिव कह रहे हैं आपको अरे आपका कांधात एक दम ठीक हो गया है चित्र बनाएंगे और आपका दिल से शुक्रिया बहुत-बहुत-बहुत-शुक्रिया बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- शुक्रिया कि आपने मेरा ये कांधा एकदम ठीक कर दिया तो इससे क्या होता है कि हमारे mind की जो frequency होती है वो उपर चली जाती है जैसी वो उपर जाती है high frequency में रुका हुआ mind क्या करेगा आपके तन को भी high frequency यानि high state में रखेगा आपकी body को भी वो fit रखेगा ये आदत पक्की करें माताइं तो विशेश ध्यान से सुननें माताइं तो जैसे थोड़ा भी कुछ भी शरी में तकलीफ होता है कोई भी मिला तुरंद बोलेंगी भाई जा यहां दर्द है यहां दर्द है यहां दर्द है और इतने अच्छे से फीलिंग करके बोलती है कि मन भी कहता है कि बिलकुल पूरी तरह से अक्ट करके दिखा दिया है माता ने तो तो ये तो मेरे को इनका हाथ ऐसा बनाना ही पड़ेगा तो वो क्या देखता है कि दिन पर दिन वो हाथ और जादा पेन बढ़ता ही जा रहा है कि बजाए हम इसका उल्टा करेंगे बिलकुल कि सवेरे अमृत वेला नुमाशाम योग में और दिन भर में भी अगर अमृत वेला नुमाशाम कर लिया तो दिन भर में करना बड़ा असा हो गई देखेंगे आपके इतनी फास्ट हीलिंग हो रही है कि इतना मज़ा आएगा आपको अरे ये क्या हो रहा है तो जादू है एक्च्वल में जादू ही तो हो रहा है चारों तरफ क्या ये जादू नहीं है कि आप वहां बैटे हैं यूएस में बैटे हैं मैं यहां बैटा हूर एक दूसरे से मिल रहे हैं ये सब जादू ही तो हमारे आसपास हो रहा है मैं बोल रहा हूं आवाज आपके पास वहां जा रही है यूएस में तो देखिए हर चीज हमारे आसपास क्या हो रही है, ये मुबाइल, ये सब जो भी आप देखते हैं, क्या सब जादू ही तो हो रहा है, कैसे हो रहा है सब, तो जादू ही है, यहां प्रकरती में जादू भरा पड़ा है, we have to use that magic, तो हमें इस तरीके से उसे करना है, ठीक है, तो समझगी माता है, क्या करेंगी, क्या बोलेंगी जब कोई पूछेगा, क्या हाल चाल है, क्या बोलेंगी, है, माता है क्या बोलेंगी, ठीक है, आवाज नहीं आ रही है, ऐसी करके दिखा दो, हाथ पाउं ही चला के दिखा दो, कैसे बोलेंगी, ऐसे बोलेंगी, बहुत बढ़िया मज़ा आ गया क्या वस उड़ रहे हैं हम तो बहुत खुश हैं ऐसे बोलेंगे न मता हैं है ऐसे बोलना है अब ऐसे कुछ नहीं करना है ठीक है समझ रही है क्योंकि हमारी मताएं भावनाओं के आधार पे चलती है तो इतनी भावना के आधार पे रहती है कि भावनाओं में बहके अपना भी कई बार नुकसान कर लेती है यह अपना ही नुकसान है ऐसा कोई तन नहीं है आज के समय में कलियुक के बिलको लंत में कि वो हंड्रेड परस फिट हो भाई कैसे रहेगा जब प्रकरती पूरी तमो प्रदान हो गई है तो 100% पर फिट हो रहने वाला है नहीं चाया आप कुछ भी कर लो मैं अपने अन्भाव से कहता हूं कुछ भी कर लो कुछ ना कुछ अपर नीचे थोड़ा बहुत जरूर होगा अब हम उसको गाने ल पचास किलो बजन हो और उसे कोई आपके सर से उतरवा दे तो आप उसे धन्यवाद बोलोगे या उसे गालिया दिंकालोगे बताओ क्या करोगे धन्यवाद बोलोगे न कि जी बहुत बहुत धन्यवाद बहुत धन्यवाद भाई साब आपका मैं तो बड़ी बोजिल थी तुना सरभारी हो रहा था अपने उतरवा दिया बोलोगे अब देखो हमारे सर पे द्वापर युग से अब तक पापो का बोजा है ऐसा बाबा मुरली में कहता है यानि बोजा है वो तो हम अनुभव करते विया है अब बीमारी या जिसे हम दर्द तकलीफ या विगहन कहते हैं कुछ भी हमारे जीवन में आता है पता क्यूं आता है वो हमारे सर से उस 50 किलो को 25 किलो में छोड़ने के लिए यानि 25 किलो वजन उतारने के लिए आता है वो कई बार तो पूरा उतारने की भी पोशिश करता है पर हम उसे वो मौका देते ही नहीं है हम कहते हैं भी हम तुझे अपनी पूरी सेवा करने नहीं देंगे कैसे देखो सुरू वो आता है हमारा बोज कम करने हम क्या करते हैं उसे जम के जम के वो सना शुरू कर देते हैं हम बीमारियों को इतना कोशते हैं कि पुछो मत अगर कोई बीमारी हमारे तन में हो गई न तो हम इतना कोशते हैं इतना कोशते हैं बीमारी को कि पुछो मत कैसे कोस्टें आप भी जानते हैं यह तो आप अच्छे से जानते ही हैं अब प्रकरती यानि बिमारी क्या कहती है बैं मैं तो आपके पास आयी थी आपका बोच कम करने कीलिए है लेकिन आपने मुझे कोस कोस कर और प्रक्रति में इतने negative vibration फैला दिये है कि आपके सर पे पाप का बोज और बढ़ गया है, पहले तो 50 kilo था, आप ने उसको कर दिया 70 kilo समझगे, 70 kg कर दिया आपने उसको, आप ने उसको 90 kg कर दिया तो अब क्या है जी मुझे तो आदेश आया था कि मुझे आपके सर्थ पर 25 किलो यानि 25 केजी छोड़ना है और अभी आपने सो कर दिया 90 केजी तो मैं तो सोचके आई थी कि 15 दिन आपके पास रहूंगी लेकिन अब मुझे आपके पास तीन वहीने रहना पड़ेगा तो बीमारी रहती है हमारे पास फिर तीन वहीने के लिए हम कहते हैं भाई जी कुछ ऐसा बताओ कि यह चली जाए जाएगी कैसे हम तो उसे कोस इतना रहें कि पूछो मत कोस कोस कर हमने पूरे वाईयू मंडल को दूशित कर रखा है घर वालों का जीना मुश्किल कर रखा ह पूरे घर में नेगिटिव आइब्लोशन फैला के रखे हुएं बाबा ने ड्यूटी दी थी वाईयू मंडल परिवर्तों को बना देना है और हमने वाईयू मंडल को पूरा हैवी करके रखा हुआ है चिड़ी चिड़े रहते हैं क्यों एक छोटी सी बिमारी के लिए हम कह तो क्यों से बोज उतार ने आई हूँ तेरे सर पे इतना बोजय तु नाचेगा कैसे उस बोज को मुझे कम करना है और मैं कम कर रही हूं तो जब कम कर रही है तो उसे क्या कहना चाहिए हमको कि है बीमारी जी आपका दिल से धन्यवाद आप मेरे जीवन में आए आपने मु कर रही हूं कि मेरे सर से बोज हर पल कम होता जा रहा है बिमारी कहेगी ये तो बहुत अच्छा है ठीक है तो इससे क्या होगा जो को पंदरे दिन सोचके आई थी ना पांच दिन में चली जाएगी तो ले काम हुआ पूरा क्योंकि इसने तो पुन्य भी कमाया ना शुक्रिया करकर के वाई मंडल को लाइट किया तो आप देखेंगे औरे मैं तो जल्दी ठीक हो गया हाला कि कुछ हमारा भोजन डाएट उसका हमें ध्यान देना है फिलाल मैं डाएट पर कोई क्लास नहीं करा रहा हूं मैं फिलाल संकलक शक्ती पर बात कर रहा हूं तो हमने उसका कर रहा हूं